नमस्ते दोस्तों, आज हम मौर्य वंश के प्रमुख शासक सम्राट अशोक के बारे में जानेंगे। सम्राट अशोक का जन्म 304 ईसा पूर्व हुआ था। उनके पिता का नाम बिंदुसार, माता का नाम सुभद्रांगी या धम्मा था। अशोक की पत्नी का नाम देवी एवं पद्मावती। अशोक का राज्याभिषेक दो ईसा पूर्व हुआ था और सम्राट अशोक की मृत्यु तक्षशिला में 232 ईसा पूर्व में हुई थी। अशोक के प्रारंभिक जीवन की जानकारी बौद्ध साक्ष्य, दिव्यावदान और सिंहली अनुश्रुति से मिलती है। अशोक का पूरा नाम अशोक देवनाम प्रिय अशोक था। अशोक के पिता का नाम बिंदुसार था, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे। राजा बिंदुसार के कुल 101 पुत्र थे। अशोकावदान ग्रंथ में अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी उल्लेखित है, जबकि कुछ अन्य ग्रंथों में अशोक की माता का नाम धम्मा बताया गया है। राजा बिंदुसार ने तक्षशिला पर हो रहे विद्रोह को रोकने के लिए अशोक को वहाँ का वाइसराय बनाकर भेजा और अशोक ने बड़ी क्रूरता पूर्वक उस विद्रोह को दबा दिया। अशोक की कई पत्नियाँ थीं, जिनमें देवी और पद्मावती का नाम उल्लेखनीय है। अशोक के पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संघमित्रा देवी की संतान थी तथा कुणाल सम्राट अशोक की दूसरी पत्नी महारानी पद्मावती का पुत्र था। कुणाल तक्षशिला एवं अवंतिका प्रांतपति बना। विद्वानों के अनुसार अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों को मारकर राज सिंहासन प्राप्त किया था। अशोकावदान ग्रंथ में कलिंग युद्ध के पहले अशोक के रूप को चंड अशोक कहा गया है। इसका अर्थ है क्रूर और निर्दयी अशोक। अशोक ने लगभग 36 वर्षों तक मगध में शासन किया। दो ईसा पूर्व से 232 ईसा पूर्व अशोक का राजकाल माना जाता है। अशोक के शासनकाल में चिकित्सा पद्धति काफ़ी विकसित हुई। अशोक ने बहुत सारे विश्वविद्यालयों का निर्माण करवाया। राजा अशोक को कुशल सम्राट बनाने में आचार्य चाणक्य के पोते राधागुप्त का महत्वपूर्ण योगदान रहा।
सम्राट अशोक ने सर्वप्रथम कश्मीर को अपने साम्राज्य में मिलाया। अशोक ने साम्राज्य विस्तार के लिए अपने पितामह चंद्रगुप्त मौर्य की साम्राज्यवादी नीति को अपनाया। पितामह का अर्थ होता है दादाजी। उन्होंने वर्तमान अफ़गानिस्तान, उज्बेकिस्तान तक अपने साम्राज्य का विस्तार किया। साम्राज्य विस्तार के दौरान अशोक ने कलिंग का युद्ध लड़ा। हाथी गुफा शिलालेख के अनुसार कलिंग पर नंद वंश का नियंत्रण था, लेकिन नंद वंश के पतन के बाद कलिंग स्वतंत्र हो गया था। सम्राट अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग को अपने साम्राज्य में मिलाने के लिए कलिंग पर आक्रमण किया। कलिंग वर्तमान समय में भारत के उड़ीसा राज्य में स्थित है। अशोक के तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध की विशालता के बारे में पता चलता है। कलिंग युद्ध में एक लाख से ज़्यादा लोग मारे गए, बहुत से बंदी बने तथा कई हज़ार लोगों को राज्य से निष्कासित कर दिया गया। सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध में विजय प्राप्त की, लेकिन इतना भारी रक्तपात, तबाही और बर्बादी से अशोक के मन में शोक उत्पन्न हुआ और उसने कभी भी युद्ध न करने की प्रतिज्ञा की। इस घटना के बाद क्रूर और निर्दयी माने जाने वाला अशोक धर्माशोक बन गया। कलिंग युद्ध के बाद सम्राट अशोक और बौद्ध धर्म। कलिंग युद्ध के बाद अशोक का हृदय पूरी तरह परिवर्तित हो गया। भोग विलास में डूबा रहने वाला अशोक संन्यासी बन गया। वह लोक कल्याण के कार्यों में लग गया। अशोक ने लोगों के साथ साथ पशुओं के लिए भी चिकित्सालय का निर्माण करवाया। सम्राट अशोक ने पशु बलि को बंद कर दिया तथा मदिरा पान पर अंकुश लगा दिया। अशोक एकमात्र ऐसा शासक था जिसने अपने सभी प्रकार के निर्णय, विचारों तथा अपने जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं को शिलाओं पर अंकित किया। कलिंग युद्ध के बाद जब अशोक का हृदय परिवर्तित हुआ, उसने बौद्ध धर्म अपना लिया। बौद्ध धर्म स्वीकारने के बाद उसने उसे अपने जीवन में उतारने का भी प्रयास किया। उसने शिकार और पशु हत्या करना छोड़ दिया। उसने ब्राह्मणों एवं अन्य संप्रदायों के सन्यासियों को दान देना आरंभ किया। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र तथा पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। महेंद्र ने श्रीलंका के राजा तिस्स को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया। अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता मोगालीपुत्र तिष्या ने की।
अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचारार्थ रण यात्रा के स्थान पर धर्म यात्रा की व्यवस्था की। वह स्वयं धर्म यात्राएँ किया करता था तथा अपने अधिकारियों को भी धार्मिक स्थानों की यात्रा करने को भेजता था। अशोक ने धम्म अर्थात धर्म का सहारा लेकर लोगों को जियो और जीने दो की शिक्षा दी। अशोक ने अपने धर्म में सबसे अधिक अहिंसा पर बल दिया। सम्राट अशोक को इतिहास का सबसे महान शासक माना जाता है। भारत के तिरंगे झंडे में वर्णित अशोक चक्र सम्राट अशोक की ही then है। अशोक का निधन। सम्राट अशोक का निधन 232 ईसा पूर्व हुआ था। तिब्बती परंपरा के अनुसार अशोक का देहावसान तक्षशिला में हुआ।